नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं abhisar sharma. इंडिया की बात में आज तीन मुद्दे। मुद्दा नंबर एक, प्रधानमंत्री Narendra Modi इस देश के प्रधानमंत्री या प्रधान प्रचार मंत्री। मुद्दा नंबर दो, हम बात करने वाले हैं महिला सम्मान की कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने बिलक़ीस बानो और बलात्कारी राम रहीम के पक्ष में अपना रुख दिखलाकर कहीं ना कहीं महिला सम्मान को आहत किया। और मुद्दा नंबर तीन, Rahul Gandhi पर हमले की तमाम हदों को बीजेपी पार कर रही है। क्या इस भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहुल एक परिपक्व राजनेता के तौर पर उभर कर आएंगे? मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi, जैसे कि आप जानते हैं आज वो Kedarnath में हैं। इससे पहले उन्होंने Gujarat में न जाने कितने उद्घाटन किए। Himachal Pradesh में चुनावों का ऐलान हो गया है, मगर Gujarat में नहीं किया गया। क्यों? ताकि प्रधानमंत्री वहां जाके स्कूलों का उद्घाटन करें। यानी कि सिर्फ प्रचार हो रहा है और गवर्नेंस नाम की कोई चीज नहीं है। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम उर्मिलेश के साथ।
अभिसार, मुझे ऐसा लगता है कि भारत में 1947 के बाद से ये पहली रिजीम है और पहले प्रधानमंत्री हैं माननीय Narendra Modi जी, जिन्होंने गवर्नेंस को, सरकार के कामकाज को अपने तरह तरह के रंग बिरंगे लटके झटकों से बिल्कुल रिप्लेस कर दिया है। ऐसा लगता है कि सरकार को काम करने की जरूरत नहीं है, मोदी जी के लटके झटके ही पर्याप्त हैं।
क्या इस खबर का पंच? अब बताएंगी भाषा।
अभिसार, ऐसा लगता है देख के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को कि जैसे मान लो फैंसी ड्रेस कंपटीशन हो रहा है, हर साल हम देखते हैं। पिछले साल Kedarnath में अलग ड्रेस थी, इस बार अलग है, और इवेंट टू इवेंट सरकार चल रही है, यानी एक इवेंट से लेकर दूसरे इवेंट तक अभी अयोध्या में जाने वाले हैं। और इस बहाने जो कवरेज मिलता है, जो सारे बुनियादी मुद्दे हैं, जो सवाल हैं, उनके ऊपर ये भव्य दिव्य आयोजन भारी पड़ते हैं और जनता का मन उसी तरफ मोड़ने की कोशिश इन कार्यक्रमों के जरिए, इन आयोजनों के जरिए हमारे पैसों से करते हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर पंच मेरा यह है, ब्रिटेन में उनकी प्रधानमंत्री 45 दिनों के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। क्यों? क्योंकि वो एक ऐसा बजट लेकर आई जिससे वहां की आर्थिक स्थिति बदल गई। मुझे बहुत हैरत हुई, ऐसा भी होता है क्या? जवाबदेही के चलते इस्तीफा देना पड़ता है। दरअसल ये सब ड्रामा यूं हो रहा है जिसका हम जिक्र अभी कर रहे हैं, ताकि प्रधानमंत्री Narendra Modi ही नहीं बीजेपी को जवाबदेही से बचाया जाए। शुरुआत मैं उर्मिलेश जी आपके साथ करना चाहूंगा। एक बहुत ही हास्यास्पद तस्वीर सामने उभर कर आई कि प्रधानमंत्री Narendra Modi mission school of excellence का उद्घाटन करते हैं। वो एक कमरे में बैठकर जो है बच्चों के साथ हैं। उस कमरे की जो खिड़की है वो भी स्केच पेन से बनाई गई है। वो जो पूरा सेटअप है उसे किया गया है और कहा क्या जा रहा है कि हम मिशन स्कूल ऑफ एक्सेलेंस का उद्घाटन कर रहे हैं। और यह सब इसलिए ड्रामा हो रहा है कि Gujarat के चुनाव आने वाले हैं। कितने शर्मनाक बात है कि चुनाव आयोग ने Himachal Pradesh के चुनावों की घोषणा कर दी, मगर Gujarat की सिर्फ इसलिए नहीं की ताकि प्रधानमंत्री यहां पर प्रचार कर सकें।
देखिए, इलेक्शन कमीशन की बात आपने की तो मैं इलेक्शन कमीशन से पहले शुरू करता हूं, फिर असल मुद्दे पर आता हूं। एक दो वाक्य में समेटता हूं। देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसने अपनी जितनी इसको विश्वसनीयता, जितनी इसको प्रतिष्ठा मिली थी, एक ज़माने में ये कई अफ्रीकन कंट्रीज, कई लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में इनवाइट किया जाता था कि आप आइए, भारत के हे चुनाव आयोग, आप आइए और हमारा ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन कीजिए, हमें चुनाव करना सिखाइए।
जी।
लेकिन आज हालत यह है कि पूरी दुनिया में कहा जा रहा है कि इंडियन इलेक्शन कमीशन जो है उस डिस्क्रेडिट होता जा रहा है।
हम्म।
यहाँ तक कि यहाँ पर लोग उसका नामकरण जो है वो अभी बदल दे रहे हैं। अब मैं मैं स्वयं नहीं कहना चाहता ये बात, क्योंकि एक जर्नलिस्ट को इस मामले में थोड़ी संजीदगी बरतनी चाहिए अपने संवैधानिक संस्थाओं को।
हम्म। हम्म।
मेरा ये मानना है कि एक तो हिमाचल और Gujarat को बाइफर्केट करना इस लॉजिक पर कि पिछली बार भी ऐसा हुआ था, भाई तेरह बारह चौदह इलेक्शन ऐसे नहीं हुए थे तो तुम कह रहे हो कि पिछली बार ऐसा नहीं हुआ था, ये कोई लॉजिक नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये सिर्फ इसलिए दिया गया क्योंकि प्रधानमंत्री और सरकार को ये समय मिल जाए कि वो लगातार प्रचार करते रहें, और ये भी कि जब हिमाचल के अंदर मतदान होगा उस दिन Gujarat में चुनाव प्रचार चल रहा होगा, क्योंकि दोनों के बीच में गैप कर दिया गया है।
मोदी जी प्रचार कर सके। ठीक है। हम्म। हम्म।
और बिल्कुल आखिर में मुझे कहने दीजिए, खासकर आपने लिज का ट्रस्ट का जिक्र किया।
हम्म।
देखिए, अपनी वित्त मंत्री ने, बहुत छोटे में कहूंगा मैं, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात कही कि साहब ये कौन कहता है कि डॉलर से हमारा रुपया नीचे हो रहा है?
हम्म।
अरे भाई, डॉलर मजबूत हो रहा है, हमारा रुपया तो जैसे है वैसे है।
ठीक है।
इसके अलावा एक और उन्होंने बड़ी दिलचस्प बात कही अभी हाल में, उन्होंने कहा कि इंडियन जो कारपोरेट्स हैं, इंडियन जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, वो पता नहीं क्या उनको हो गया है, इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं इंडिया में।
हम्म। हम्म।
अरे आप देखिए विदेशी इन्वेस्टमेंट कितना आ रहा है।
ठीक है।
और मजे की बात है, कहती हैं वो मिथकीय चरित्रों को इन्वॉल्व करते हुए बयान में कि इंडियन जो कैपिटलिस्ट है, इंडियन जो कारपोरेट है, लगता है उसको ये अनुमान नहीं है कि वो कितना शक्तिशाली है, वो
हम्म। ठीक है,
हनुमान होना चाहिए।
हनुमान की तरह है और हनुमान की तरह है, उसको ताकत अपनी मालूम नहीं है, उसको बताना पड़ रहा है।
चलिए। आपने एक बहुत दिलचस्प शब्द का इस्तेमाल किया कि मानो ऐसा लग रहा है एक फैंसी ड्रेस कंपटीशन चल रहा है, मगर भाषा इस फैंसी ड्रेस कंपटीशन में एक ही व्यक्ति शिरकत कर रहा है।
जी जी जी।
प्रधानमंत्री Narendra Modi का कंपटीशन उन्हीं के साथ हो रहा है, किसी के साथ नहीं हो रहा है।
हाँ, और वो सब हमारे, वो सब हमारे आपके पैसे से नहीं, और वो सोचिए कि ये वो सब हमारे आपके पैसे से हो रहा है।
एक ऐसे देश में जहाँ इतने मुद्दे हैं, हम्म,
मैं यहाँ ये जरूर कहना चाहूंगी कि जब ये आप भव्य दिव्य आयोजन देखते हैं तब आप ये भी सोचिएगा कि भारत का Global Hunger Index में क्या स्थान है। भारत भुखमरी में सिर्फ 14 देशों से दुनिया में पीछे है।
नहीं मगर केंद्र सरकार तो उसे मानती नहीं है।
नहीं, आप माने ना माने, लेकिन अब आप जब आप बुलाते हैं यूएन के सेक्रेटरी जनरल को और वो कहते हैं कि आपके यहाँ पॉलिटिकल पावर की दिक्कत है, आपके यहाँ लोकतंत्र की दिक्कत है, माइनॉरिटी की दिक्कत है, तो आप क्या करेंगे?
हम्म हम्म
तो बुनियादी चीज अभिसार ये है कि ये सारे जो भव्य आयोजन हैं जिन्हें लेके बहुत लोग बहुत प्रसन्न होते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि दरअसल हम ही उसके लिए पैसा दे रहे हैं।
हम्म
मोदी जी की ड्रेस हो, उसका जो पूरा टीआरपी हो, ये एक ऐसे देश में अब आप सोचिए जहां पर इतने बड़े पैमाने पे गरीबी है, इतने बड़े पैमाने पे भुखमरी है, जहां 40 लाख के करीब युवा कुछ हजार नौकरी के लिए उत्तर प्रदेश में जाते हैं, वहां इस तरह के भव्य दिव्य आयोजन दरअसल भारतीय लोकतंत्र और हम आप सबके लिए बहुत खतरे के संकेत है कि हम इसी में घुले हैं।
हम्म
हम इन तमाम मुद्दों पे बात करना भूल जाएंगे, हमें लगेगा कि नहीं ये आयोजन कितना अच्छा था, ड्रेस कितनी अच्छी थी, कितना बेहतरीन उन्होंने धार्मिक अनुष्ठान, और ये सारे धार्मिक अनुष्ठान बुनियादी तौर पे हिंदू धर्म को दूसरी दिशा में ले जा रहे हैं, जहां आप एक सादगी और प्रचार, भगवान और आपके बीच कोई प्रचार की जरूरत कभी नहीं रही।
ठीक है, हम्म ठीक है। मैं मैं अपने दर्शकों को याद दिलाना चाहूंगा, पुराने जमाने में राजा महाराजा इस तरह से किया करते थे। रोमन्स के बारे में कहा जाता था कि उन्होंने कोलोसियम का निर्माण किया था, स्टेडियम्स का निर्माण किया था। जनता को मुद्दों से भटकाने के लिए उन स्टेडियम्स के अंदर मुकाबले कराए जाते थे, जानवर का जानवर के साथ, जानवर का आदमी के साथ, आदमी का आदमी के साथ, ग्लैडिएटरियल फाइट्स हुआ करते थे। उसका मकसद यह था कि असल मुद्दों से भटकाया जाए। भारत में तो मुझे लगता है ये जो फैंसी ड्रेस कंपटीशन हो रहा है, इसका मकसद ही यही है, इसका मकसद ही यही है कि असली मुद्दों से लोगों को भटकाया जाए, इन्हीं चीजों में आप लोगों को सुलझाए उलझाए रखें और जनता भी खुश है।
देखिए, मैं इसलिए अभी Nirmala Sitharaman जी को कोट किया जानबूझकर कि Narendra Modi जी की सरकार शुरू से ये कह रही है कि वो इन्वेस्टमेंट को सबसे ज़्यादा महत्व देने वाले व्यक्ति हैं। प्राइवेट सेक्टर के ज़रिए इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, विकास होगा, जनता को फ़ायदा होगा, लेकिन सरकार पूरी तरह मिजरेबली फेल किया है इन्वेस्टमेंट में भी। और तब वित्त मंत्री को रोना पड़ रहा है कि इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, देशी जो पूंजीपति हैं लगा नहीं रहे। आपको मालूम है भारत के पूंजीपति विदेश में इन्वेस्ट कर रहे हैं और तमाम ऐसे कंट्रीज में कर रहे हैं जहां उन्होंने पहले कभी नहीं किया। यहां पर ब्लॉक कर रखा है अपनी पूरी की पूरी उन्होंने पूंजी, अपने देश में कुछ नहीं कर रहे
उर्मिलेश जी, 3000 से करीब
ठीक है।
या बाहर जा रही हैं।
कंपनियां यहां से बाहर जा चुकी हैं, ये सरकारी आंकड़ा है।
तो तो अभी क्या है कि इन्वेस्टमेंट के मौके के मोर्चे पर भी फेल, शिक्षा स्वास्थ्य के क्षेत्र में बुरी तरह फेल। जैसा कि भाषा ने अभी कहा कि हंगर के इंडेक्स में क्या है, आप देखिए एचडीआई का अगला जो इंडेक्स आएगा उसमें इंडिया फिर गिरेगा, और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है उसमें वो नहीं कह सकते कि ये इंडेक्स किसी और ने तैयार किया है, क्योंकि वो यूएनडीपी तैयार करती है।
और आप जानते हैं भाषा, सबसे दुखद बात यहां यह है कि ये जो पूरा आज जो Kedarnath में हमने पूरा देखा, न्यूज चैनल्स उसे जिस तरह से दिखा रहे थे, न्यूज चैनल्स को कम से कम थम कर, रुक कर यह सवाल पूछना चाहिए था कि कब तक।
जी
और एक बहुत ही वाजिब बात यहां पर उर्मिलेश जी ने बताई कि जिस दिन हिमाचल में वोट डाला जा रहा होगा उस दिन मैं दावे के साथ कह सकता हूं ये लोग Gujarat में कोई ऐसा आयोजन कर देंगे ताकि न्यूज चैनल्स दिन भर प्रधानमंत्री की तस्वीर दिखाएं।
जी।
आपको याद होगा लोकसभा चुनावों में 2019 में भी यही किया था, हर चरण में वोटिंग वाले दिन मोदी जी पहुंच जाते थे। आपको याद है पश्चिम बंगाल, याद है आपको?
दो हजार, और आप सोचिए, अरे पश्चिम बंगाल छोड़िए, वो तो बांग्लादेश पहुंच गए और उसके बाद नेपाल पहुंच गए, नेपाल से भी लाइव कवरेज, और गुफा में थे।
हाँ, और फिर वो गुफा में प्रधानमंत्री गुफा में बैठ गए थे, दिन भर प्रधानमंत्री जो हैं वहां अंतर्ध्यान हो गए थे और मेडिटेशन कर रहे थे वो सारा दिन।
जी।
मतलब ये क्या मजाक बना रखा है आपने?
क्योंकि मुझे लगता है कि इसमें जो सबसे बड़ी दिक्कत मुझे दिखाई देती है अभिसार, कि जो आस्था का मुद्दा है, जो एक आपका निजी मुद्दा है, आप और भगवान से के बीच जिस भी धर्म में है, उसमें आपका प्रचार तंत्र ऐसा है जैसे आप अपनी मां से मिलने जाते हैं, मां से मिलने से पहले आप कैमरा पहुंचाते हैं, यहाँ नंदी के सामने आप खड़े होते हैं और नंदी से पीछे कैमरा होता है।
हम्म हम्म अच्छा, कोई और राजनेता ऐसा कर दे, मैं आप वैसे अपने दर्शकों को बता दें कि भाषाएं जो जिक्र कर रही हैं, आपको एक तस्वीर याद होगी, प्रधानमंत्री Narendra Modi की फोटो ली गई है और जो फोटो ली गई है वो भगवान के पीछे से ली गई है।
ये बहुत शर्मनाक है। ये जी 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 जी।
दुर्गा की भी एक तस्वीर है ऐसी बिल्कुल।
तो अब ये सोचिए कि नहीं, और और ये सवाल ये है कि इसमें जो लोग आस्था देख रहे हैं वो दरअसल आस्था का अपमान है, क्योंकि सामान्य भारतीय नागरिक या दुनिया का कोई सिटीजन जब अपनी आस्था से जुड़े मक्का में जाए, मस्जिद में जाए, गुरुद्वारे में जाए, चर्च में जाए, वहां इतने कैमरे की क्यों जरूरत?
अब कल्पना कीजिए ऐसा राहुल ने कराई। हम्म हम्म
एक वजह बताइए कि क्यों जरूरत हो कि आपका भव्य दिव्य जो आप भगवान से मिलने जा रहे हैं, दरअसल वो सब चुनावी स्टंट है, वो सब PR स्टंट है।
बिल्कुल। ठीक है,
और शायद ये हम सबके लिए जो अलग-अलग आस्थाओं में विश्वास रखते हैं बहुत चिंता का विषय है कि हमारी आस्था का प्रचार प्रसार सिर्फ आप चुनाव कैंपेन के लिए कर रहे हैं।
हम्म, ठीक है,
ये एक बहुत दुखद परिघटना है भारतीय लोकतंत्र के लिए।
हम्म। चलिए अब हम रुख करते हैं आज के दूसरे मुद्दे का। Rahul Gandhi जो है भारत जोड़ो यात्रा कर ही रहे हैं, मगर उन पर हमले के नए-नए तरीके निकाले जा रहे हैं। आ, हाल ही में बीजेपी ने कार्टून जारी किया और उसमें उनकी मां का जिक्र किया गया था और Rahul Gandhi यात्रा भी कर रहे हैं और उनकी यात्रा की कई तस्वीरें भी सामने उभर कर आ रही हैं। खासकर वो जिस तरह से लोगों से इंटरैक्ट कर रहे हैं वो बहुत ही स्वाभाविक दिखाई देता है। बड़ा प्रश्न ये कि क्या ये Rahul Gandhi को एक बड़े राजनीतिक मुकाम तक ले जा सकता है? क्या वो लोकप्रियता के मायनों में या राजनीतिक कौशल के मायने में प्रधानमंत्री Narendra Modi को चुनौती दे सकते हैं? ये तमाम सवालात हैं हमारे सामने। क्या इस खबर का पंच? उर्मिलेश आप बताएं,
देखिए अभिसार, मुझे ऐसा लगता है कि अपने देश में जितनी राजनीतिक पदयात्राएं अब तक हुई हैं, जो मुझे याद हैं, उसमें हर पदयात्री नेता को निश्चित रूप से उसका यूएसपी कहिए या उसकी लोकप्रियता कहिए, आकर्षण कहिए, वो बढ़े हैं, वो उसमें बढ़ोतरी हुई है हर यात्रा के बाद। अब सवाल इस बात का है कि Rahul Gandhi की इस पदयात्रा से भी उनका आकर्षण बढ़ा है, उनके प्रति लोगों का लगाव बढ़ा है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन वो एक बड़े जननेता के रूप में उभरेंगे कि नहीं उभरेंगे, ये सवाल है।
क्या इस खबर का पंच? भाषा बताएं।
अभी सर एक बात बहुत साफ है जो आपने जिसका जिक्र किया, दो मायनों में Rahul Gandhi अपना एज या अपनी बढ़त स्थापित कर चुके हैं अभी तक। उन्होंने ये दुनिया को दिखाया, देश को दिखाया कि देश के प्रधानमंत्री तो मीडिया से बात नहीं कर सकते हैं, वो हर जगह जहां पर भी लोग पहुंच रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और खुलेआम बात कर रहे हैं, सबसे मिल रहे हैं। और दूसरा, वह एक आम नागरिक के तौर पे आम नागरिकों से मिल रहे हैं, गले लग रहे हैं, लोग आ रहे हैं। तो दूसरी चीज जो कार्टून है वो बता रहा है कि आधार बढ़ा है और बीजेपी में बेतरह बौखलाहट, चिड़चिड़ापन, गुस्सैलपन बढ़ा है। इसीलिए जो हमला है वो बिलो द बेल्ट शर्मनाक हमला है। जो कार्टून बनाया गया वह राजनीतिक मर्यादा को तोड़ते हुए कार्टून है। आ, कम से कम अभी तो ये मुझे दिखाई दे रहा है। अभिसार, आपका क्या पंच है इस पर?
इस खबर पर मेरा पंच यह है कि Rahul Gandhi की यात्रा जैसे जैसे आगे बढ़ेगी, भारतीय जनता पार्टी के नेता जो हैं उनकी अपनी मजबूरी के चलते उन पर हमले करते रहेंगे और ये अधिकतर हमले गरिमा के दायरों को पार करते हुए, शालीनता की लक्ष्मण रेखाओं को पार करते हुए होंगे।
और इससे बीजेपी और भी ज्यादा छोटी और तुच्छ नजर आएगी और इसका सीधा फायदा Rahul Gandhi को मिलने वाला है, मगर उसे उन्हें सामंजस्य बिठलाना पड़ेगा राजनीति के साथ ताकि इन दोनों का असर Congress पर पड़े। तो इसकी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अ, मुझे याद है जब प्रधानमंत्री Narendra Modi की मां के ऊपर आम आदमी पार्टी के एक नेता ने आज से दो तीन साल पहले उनका बयान है, एक वाहियात बयान दिया था गोपाल इटालिया ने, तो उसको लेकर बीजेपी हर जगह बवाल कर रही है।
पुराना बयान।
इनके एंकर्स भी सामने आ रहे हैं कि उनकी मां के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। और यह बयान दो तीन साल पुराना है जब वो व्यक्ति आम आदमी पार्टी में था भी नहीं। यहां पर आए दिन, और हमने वो शो भी किया है, उसके अंदर आप Rahul Gandhi को पहली बात तो कार्टून के जरिए आप हमला कर रहे हैं और उसमें उनकी मां का जिक्र कर रहे हैं। बीजेपी को कभी ये, बीजेपी के लिए मर्यादाएं कभी नहीं होती हैं, ये लक्ष्मण रेखाएं कभी नहीं होती हैं।
देखिए अभिसार, भारतीय जनता पार्टी ऐसी पार्टी है और इसका जो मातृ संगठन है आरएसएस, वह भी जो अफवाहों के मास्टर रहे हैं हमेशा, और अफवाहों से जुड़ी जितनी चीज़ें हैं सब में उनकी एक्सपर्टाइज है, तो उससे मुकाबला नहीं किया जा सकता और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक बेहतर राजनीति के लिए अफवाहबाजी और बिलो द बेल्ट जाना ये गलत है और एक लोकतांत्रिक समाज में बिल्कुल इसको डिस्करेज किया जाना चाहिए।
हम्म।
लेकिन मेरा ये मानना है कि आप इन शक्तियों को काउंटर करने के लिए आपको सीरियस एजेंडे उठाने पड़ेंगे, सीरियस काम करने पड़ेंगे, आपको लोगों के बीच जाना पड़ेगा। और अभी जो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है कि पदयात्रा में जो एक आकर्षण है, एक मोबिलाइजेशन जो दिख रहा है, वो संगठन की स्ट्रेंथ में कन्वर्ट होगा कि नहीं Congress के, पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात कि जो देश में विभिन्न क्षेत्रों में जो आबादियों की अंदर जो सामाजिकता है, उसके जो अपने समीकरण हैं, उनको क्या Congress के नेता समझ पा रहे हैं?
हम्म।
क्या उनको तलाशने की कोशिश हो रही है? क्या उनको राज्यों की प्रांतीय जो राजनीति है, क्या उसमें समीकरण समझ में आ रहे हैं?
हम्म। ठीक है,
Gujarat में इलेक्शन है, हिमाचल में इलेक्शन है, क्या उस पर भी कोई नजर है या केवल भविष्य के बारे में है? तो मुझे लगता है कि देयर आर मेनी क्वेश्चंस, लेकिन
चलिए, ठीक है।
जी जी।
Congress Congress के बहुत सारे नेता स्वयं आत्ममुग्ध हैं और वो इन सवालों पर विचार नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत, बहुत ही जटिल एक समस्या है।
हम्म। हम बात कर रहे थे भारतीय जनता पार्टी के हमलों की भी, तो आपको याद होगा कि Rahul Gandhi एक छोटी सी लड़की जो मुस्लिम लड़की है उसका हाथ पकड़कर चल रहे थे, तो Sambit Patra को उसमें धार्मिक तुष्टिकरण दिखाई दे गया। Smriti Irani ने Rahul Gandhi की यात्रा की शुरुआत में ही एक झूठ के जरिए उन पर हमला बोला, मगर स्मृति जी के लिए कोई नई बात नहीं है, वो आए दिन Rahul Gandhi की पर्सनलाइज ट्रोल बनकर रह गई हैं। मैं आपसे समझना चाहता हूं, इसके दो पहलू हैं भाषा। एक तरफ तो जिन तस्वीरों पर आप आप हमला कर रहे हैं उस पर कोई सोच भी नहीं सकता कि आप उन हो सकता है, नंबर एक।
हमला हो सकता है।
मगर दूसरी तरफ ये जो इंसानी जज्बा की जो तस्वीरें आ रही हैं, Rahul Gandhi का जो इंटरैक्शन है, क्या राष्ट्रीय तौर पर खासकर हिंदी बेल्ट पर इसका असर पड़ेगा?
जी, ये बहुत मेरे ख्याल से सबसे बड़ा एक क्रिटिकल सवाल, बहुत अहम सवाल है अभिसार। मुझे दो चीज लगती है कि एक, कम से कम जो काम इसने अभी किया है, जो उर्मिलेश जी ने जिसका जिक्र किया कि वो अफवाहें फैलाते हैं, अफवाहों के आधार पे जो अवधारणा वो बनाते थे उसे Rahul Gandhi अभी तक तोड़ने में सफल हुए हैं। एक मजबूत पावरफुल नेता के तौर पे, ऐसा नेता जिसे जनता से मिलने में डर नहीं, जिसे जनता मिल सकती है, बच्चे मिल सकते हैं, महिलाएं मिल सकती हैं, हर उम्र की और हर धर्म की।
हम्म हम्म
तो ये एक तो यहां तक उन्होंने अपने बारे में जो पप्पू और जो कार्टून भी उन्होंने बनाया है कि बेचारा सा बच्चा, उस छवि को अब लोग स्वीकार करने के लिए तैयार उस तरह से नहीं है, क्योंकि यहां 1000 किलोमीटर यह यात्रा पार कर चुकी है।
हम्म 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 जी
और दूसरी बहुत अहम चीज कि अब लोगों के दिमाग में यह भी आ रहा है कि हाँ, नेता ऐसा कर सकता है, क्योंकि देखिए अब दो विपरीत धाराओं में नेता खड़े हैं।
हम्म
एक तरफ हमारे पास प्रधानमंत्री जी हैं जो बिल्कुल हाई एंड पर हैं, लगातार फैंसी ड्रेस, बड़े-बड़े घटना, बड़े-बड़े इवेंट्स कर रहे हैं और एक राजा वाला लुक दे रहे हैं।
ठीक है।
और दूसरी तरफ Rahul Gandhi नेता के तौर पे अपने को बता रहे हैं कि नेता यानी ये, नेता यानी जो सड़क पे चले, लोगों के साथ रहे, बैठे।
हम्म ठीक है। ठीक है।
तो ये अब जनता कितना समझती है, कन्वे कर पाती है। लेकिन जिस तरह का इन 3-4 राज्यों में आकर्षण आया है, उसने उत्तर भारत में उस डिबेट को उस तरह से, इसीलिए वो वीडियो इतना वायरल नहीं हुआ।
हम्म तो एक तरफ एक तरफ उर्मिलेश जी, एक तरफ उर्मिलेश जी Rahul Gandhi हैं जो कहते हैं कि मैं भारत जोड़ो यात्रा राजनीति के लिए नहीं कर रहा हूं, आदर्शवाद की बात करते हैं। एक तरफ उनका आदर्शवाद है, मगर दूसरी तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi की खांटी राजनीति है, अवसरवाद है, वही अवसरवाद जो हम अरविंद केजरीवाल के रवैये में भी देखते हैं, क्योंकि आपने जिक्र किया Gujarat के चुनावों का। तो एक तरफ इनका आदर्शवाद, दूसरी तरफ खांटी अवसरवाद और राजनीति, यह मुकाबला संभव है क्या?
मैं मैं जो सवाल उठा रहा था उस ये ये जो आपका प्रश्न है उससे जुड़ा हुआ है। एक तो ये कि जो आकर्षण जो पैदा हुआ है, जो जो भाषा बता रही है कि कैसे वो एक नए नेता का एक एक बिंब पेश कर रहे हैं कि आम आदमी मिलता है, बच्चे मिलते हैं, बूढ़ी औरतें मिलती हैं, जवान औरतें मिलती हैं, बच्चियां मिलती हैं, लड़के मिलते हैं, जो राजा महाराजा वाली राजनीति में नहीं मिल सकते लोगों से।
हम्म हम्म हम्म
तो ये बात सही है, लेकिन देखिए भारत एक बहुत जटिल देश है, बहुत जटिल समाज है। आपका संगठन किधर है? आपने हिंदी बेल्ट की बात की अभी अपने सवाल में।
ठीक है।
अभी Rahul Gandhi याद कीजिए कि हिंदी क्षेत्र में घुसे भी नहीं हैं, अभी वो उस क्षेत्र में हैं जहां भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक को छोड़कर कहीं भी प्रभावी नहीं है। आंध्रा में थोड़ी बहुत हुई है, तेलंगाना में, सॉरी आंध्रा में भी नहीं, तेलंगाना में ज्यादा। लेकिन Rahul Gandhi अभी उस क्षेत्र में दाखिल ही नहीं हुए हैं जहां Congress के पतन के कारण।
चलिए, मतलब आप ये कहने का प्र... नहीं नहीं, आप ये कहने का प्रयास कर रहे हैं कि अभी उसको परखना बाकी है, मगर
हाँ देखिए,
यस,
इससे पहले कि मैं अगले विषय की तरफ बढ़ूं, Rahul Gandhi एकमात्र ऐसे राजनेता हैं जो Bilkis Bano की आवाज भी उठा रहे हैं बगैर इस बात को डरे कि हमारे वोट्स तो नहीं कट जाएंगे।
जी।
अरविंद केजरीवाल से सवाल भी, उस पर कुछ टिप्पणी भी नहीं कर रहे
हाँ, ये
मनीष सिसोदिया तो बोल जवाब ही नहीं दे पाए जब वो Gujarat में थे।
हैं। हाँ,
और यहाँ देखिए एक चीज मैं जरूर ये कहूंगी कि नागपुर में अभी जो चुनाव हुआ बहुत छोटे पैमाने पर है, आरएसएस का गढ़ है, सब कुछ है, वहां Congress कैसे जीती क्या जीती वो अलग कहानी है, लेकिन Congress की जीत हुई है।
हम्म, ठीक है,
Gujarat को लेकर काफी ऑप्टिमिस्टिक Gujarat के जो लोग हैं वो बता रहे हैं।
हम्म,
मेरा मानना दूसरा है कि अभी सबसे बड़ी जरूरत यह है कि आप ये सेट करिए कि ऐसे भी राजनीति होती है और ऐसे भी नेता होते हैं, क्योंकि 2013-14 के बाद से लगातार आपने बताया कि सिर्फ नफरत होती है, तो नफरत के बरक्स जितनी लोग हैं जो नफरत से परेशान हैं, अगर वो आते हैं तो उनका असर चुनावी सगर।
ठीक है, हम्म,
और उर्मिलेश जी, आपने जो कहा संगठन वाली बात, मुझे लगता है इस दौरान जो Congress ने अपना चुनाव करवा लिया तमाम और संकटों को झेलते हुए, और चुनाव में खड़गे जी जीत गए, तो वो दिखा रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन में कुछ वाइब्रेशन तो हो रहा है, कितना होगा ये तो समय ही बताएगा।
चलिए ठीक है, अब हम तीसरे मुद्दे की ओर बढ़ते हैं और वो है महिला सम्मान। दो घटनाएं हुई। पहले तो मोदी सरकार ने इस बात को स्वीकार ही नहीं किया कि Bilkis Bano के गुनाहगारों की रिहाई में उसका हाथ था, मगर फिर Gujarat सरकार सुप्रीम कोर्ट में कहती है, अदालत में कहती है, और वो खत सामने आता है जिसमें Amit Shah के मंत्रालय ने बाकायदा सीआरपीसी के सेक्शन 435 का इस्तेमाल करके उन्हें रिहाई दी। और दूसरी तरफ राम रहीम को परोल पर रिहा करना, क्यों? क्योंकि एक जगह बाय इलेक्शन होना था। और फिर उनके एक सत्संग में भाजपा के नेता उन्हें पिताजी बताते हैं। यानी कि महिला सम्मान के मुद्दे को बार-बार बीजेपी तार-तार कर रही है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे हम भाषा से।
अभी सर एक बात बहुत साफ हो गई है आज की तारीख में, बिलकिस से लेकर राम रहीम, क्योंकि बिलकिस के समय भी हमने कहा था कि यह मामला मुस्लिम महिला का नहीं है, यह भारतीय महिला के अपमान का मामला है, जिस पर मुहर लगाई राम रहीम को जिस तरह से तीन महीने का पैरोल इस महीने मिला, इस साल में मिला 2022 में, और जिस तरह से हरियाणा के गृह मंत्री बोलते हैं कि भाई सत्संग करने का अधिकार है, तमाम अधिकार है, उससे साबित हो गया कि बलात्कारियों की यहां पे बहुत बड़ी जगह है। अगर आपको राजनीतिक फायदा होता है, भाजपा अपने राजनीतिक फायदे के लिए बलात्कारियों और हत्यारों तक को पूजन पूजनीय स्थान पर बैठा सकती है और महिलाओं का, हिंदू महिलाओं का अपमान करने में उसे कोई दिक्कत कहीं नहीं होती है।
इस मुद्दे पर मेरा राजनीतिक पंच यह है कि अमूमन महिला सम्मान को लेकर सभी राजनीतिक दलों में एक समान विचार हुआ करते थे। निर्भया कांड हुआ तो आपको याद होगा कि Rahul Gandhi ने पीड़ित परिवार की बेतहाशा मदद की थी, मगर बीजेपी ने महिला सम्मान को लेकर जो पूरा संवाद है ना, उसे तहस नहस कर दिया है। उसे कभी धर्म के मायनों में उलझाता है, यानी कि बिल्किस की अगर मैं आवाज उठाऊं तो मैं एंटी हिंदू हो गया।
और कभी नेता की शख्सियत यानी कि या फिर व्यक्ति की शख्सियत के इर्द गिर्द उसे उलझाकर रखना चाहती है, मसलन राम रहीम। अब क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश आप बताएं।
देखिए, मैं समझता हूं कि आ, आ, हाल के ये जो घटना जैसे बिलक़ीस बानो का जो मामला है, अभी राम रहीम को जो छोड़ा गया है, आ, वो भी चुनाव के ऐन मौके पर, क्योंकि हरियाणा में भी चुनाव है, हिमाचल में भी चुनाव है, तो आ, ये ऐसा लगता है कि हम एक अनोखे लोकतंत्र बन गए हैं जहां रेपिस्ट के जरिए चुनावी जो सफलता है, कामयाबी है, उसको हासिल करने की कोशिश कुछ पॉलिटिकल पार्टीज कर रही हैं। ये हैरतअंगेज है।
भाषा, आप जानते हैं सबसे शर्मनाक बात यह है कि वैसे तो भारतीय जनता पार्टी इस पर खुलकर कुछ कह नहीं रही है और ना इनका पालतू मीडिया इनसे सवाल कर रहा है। प्रहलाद जोशी जो हैं इनके मंत्री, उनसे एनडीटीवी एक इंटरव्यू कर रहा था, तो प्रहलाद जोशी का कहना था इसमें गलत क्या है, सब कुछ तो हमने व्यवस्था और प्रक्रिया के हिसाब से किया। अरे सिविल जज ने इसका विरोध किया, खुद सीबीआई ने इसका विरोध किया, स्पेशल ब्रांच ऑफ पुलिस ने इसका विरोध किया। आप किस मुंह से देश की जनता को यह बता रहे हैं कि प्रक्रिया के हिसाब से हुआ? और आप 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 इतने बेशर्म हैं कि आपको यह लग रहा है कि बिल्किस के गुनाहगारों को रिहा करके आपको हिंदुओं का वोट मिल जाएगा।
और प्रक्रिया के हिसाब से जी आप Gujarat में चुनाव क्यों देख रहे हैं? और ये भी देखिए अभिसार कि जो नियम कायदे बता रहे हैं, यहाँ पे दर्शकों को याद दिलाना जरूरी है कि ये तमाम बलात्कारी और हत्यारे एक हजार दिन बाहर रह चुके हैं अपनी पूरी सजा में, पैरोल और जमानत पर एक हजार दिन। ये सरकारी आंकड़ा है जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बताया।
हम्म
तो ये तो आलम है कि जब एक व्यक्ति जो गैंग रेपिस्ट है, जो एक बच्चे को मारता है पटक के पत्थर पे, उसे आप इस तरह की छूट देते हैं और बाकी हम जानते हैं कि कितने स्टूडेंट्स, कितने पत्रकार, कितने एक्टिविस्ट जेल में हैं जिन्हें जमानत भी नहीं मिली है।
हम्म हम्म
यानी एजेंडा साफ है। और जिस तरह से अंकिता भंडारी वाला मामला हुआ, जिस तरह से राम रहीम में तो बेशर्मी की सारी सीमाएं, मतलब मुझे याद नहीं पड़ता इतने साल के अपने पत्रकारिता के अनुभव में कि एक रेपिस्ट कि रेप, हाँ, कि एक रेपिस्ट, एक हत्यारा जिसने पत्रकार तक की हत्या की है, जिसपे आपका अदालत फैसला दे चुका है, उसका इतना भव्य दिव्य आयोजन होता है और वो पूरी बेशर्मी के साथ अभिसार मीडिया को रूबरू होता और कहता है आप हमारा इंतजार करिए, सही सीनियर लोग आपको संदेश देंगे।
हम्म बिल्कुल, कि मर्यादा की कौन सी हद पार नहीं की गई होगी। हम्म बिल्कुल। हम्म
मतलब कोई पर्दा ही नहीं है, आप बता रहे हैं कि हम आपको संदेश देंगे, आप तब वोट दीजिएगा।
हम्म बिल्कुल। उर्मिलेश जी, उर्मिलेश जी सबसे शॉकिंग है, हालांकि शॉकिंग नहीं है, मैं तो ये उम्मीद कर रहा हूं, प्रधानमंत्री पूरी तरह से खामोश, महिला बाल विकास कल्याण मंत्री, जैसे मैंने कहा, उनकी भूमिका तो ऐसे लगती है कि Rahul Gandhi की पर्सनलाइज्ड ट्रोल बनी हुई है, उसके अलावा कुछ नहीं।
उनका तो पोर्टफोलियो ही चेंज हो जाना चाहिए।
हाँ, उनका तो बिल्कुल सही कहा, पोर्टफोलियो चेंज हो जाना चाहिए। राष्ट्रीय महिला आयोग पूरी तरह से खामोश इस मुद्दे पर। मतलब महिलाओं के साथ ज्यादती की आपको कौन सी मिसाल चाहिए होगी? अंकिता भंडारी, बिलक़ीस बानो, राम रहीम की रिहाई, खामोश है और ये देश की जनता और ना मीडिया सवाल करता है। महिलाओं के साथ ज्यादा, इससे ज्यादा अत्याचार की और कौन सी मिसाल हो सकती है?
देखिए, जो सरकारी संस्थाएं हैं, चाहे वो हमारी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हों या उनको संवैधानिक संस्था के रूप में मान्यता प्राप्त हो, इन सभी की स्थिति भारत में ये हो गई है कि वो बिल्कुल खामोश रहती हैं ऐसे इश्यूज पर, और ये अब अचरज का विषय नहीं है।
हम्म।
और मैं समझता हूँ कि उनको आप उत्प्रेरित भी नहीं कर सकते, उनको इंस्पायर भी नहीं कर सकते कि वो रिएक्ट करें, क्योंकि उनके ऊपर भी खतरा है।
हम्म।
वो कहते हैं हम क्या करें, हमारे पास कुछ, आई मीन इस तरह की बातें करते हैं।
हम्म।
मुझे लगता है कि सिर्फ और सिर्फ इस देश की जनता कर सकती है, क्योंकि मीडिया जो है वो सत्ता का बिल्कुल उपकरण बन गया है।
हम्म।
मीडिया से भी अब वो उम्मीद नहीं की जा सकती। जैसे आपने देखा कि दुनिया के कई मुल्कों में मीडिया ने अत्याचारों के पक्ष में काम किया है, हम सब जानते हैं रवांडा, रेडियो रवांडा, तो अत्याचार, दमन, उत्पीड़न, फासिज्म के पक्ष में कैसे मीडिया नाम का तंत्र जो है काम करने लगता है, वो खतरा भारत में उपस्थित है, बिल्कुल बिल्कुल मूर्त होकर।
हम्म। रेडियो रवांडा, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में मैं समझता हूं कि सिर्फ जनता एकमात्र विकल्प है। और दुखद यह है कि कुछ एक स्टेट्स की जनता को इस तरह से उसकी चेतना को भोथरा कर दिया गया है कि लोग समझ नहीं पा रहे हैं। उदाहरण के तौर पे Bilqीस Bano के मामले में मेरा मानना है, और बहुत सारे Gujarat के मेरे दोस्त भी कहते हैं जो कि इंटेलेक्चुअल्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, कि चुनाव के दरमियान जानबूझकर वो रिहा कराया गया है कि इसका भी फायदा लिया जाए। तो डर नहीं है,
और उन्हें डर नहीं है, डर नहीं है कि इसका उन्हें चुनावी नुकसान हो सकता है, उन्हें लगता है कि फायदा होगा।
नुकसान होगा। क्यों? क्यों? क्योंकि समाज की जो राजनीतिक चेतना है, जो संवेदना है, उसको नष्ट कर दिया गया है, डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। जैसे बहुत सारी बीमारियां जो हैं,
हम्म। ठीक है,
अब देख,
शरीर, एक सेकंड, शरीर की जो टिश्यूज हैं उनको मार डालती हैं, ठीक उसी तरह से मनुष्यता की जो एक चेतना है, संवेदना है, उसको मार डाला गया।
हाँ,
और माफ कीजिएगा, ऐसे भी लोग थे जिन्होंने, मैं अब रेपिस्ट की जाति का और वर्ग का मामला कोई उठा रहा हो, यह आश्चर्यजनक है।
ठीक है, ठीक है, हम्म,
लोगों ने कहा कि वो संस्कारी ब्राह्मण थे, यानी आप बता रहे हैं समाज के एक सेक्शंस को कि ये कौन थे। आई मीन इस तरह
ठीक है।
और
की एक घृणित
मैं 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 भाषा भाषा सुनिए, भाषा नहीं, भाषा इसमें मैं एक चीज बताना चाहता हूं कि ऑनलाइन उनका सत्संग होता है राम रहीम का,
राम रहीम के लिए तो औरतों को उतार दिया गया, औरतें डांस करते हुए स्वागत कर रही हैं।
राम रहीम का।
और उसमें भारतीय जनता पार्टी के चार-चार नेता शामिल होते हैं और बीजेपी की नेता ये कहती है पिताजी,
मेयर करनाल की मेयर करना
पिताजी, पिताजी
पिताजी, मेयर करनाल की मेयर जो है इनके लिए पिताजी शब्द का इस्तेमाल करती हैं।
करनाल की मेयर कहती हैं, और वो बिटिया बिटिया बोल रहे हैं।
हाँ, और मैं ये समझना चाहता हूं इस कि भारतीय जनता पार्टी को क्या बिल्कुल भी नहीं लगता, चाहे बिल्किस हो, चाहे Kuldeep Singh Sengar हो, चाहे हाथरस हो, चाहे जम्मू के कठुआ हो, जहां तुम बलात्कारियों के पक्ष में रैलियां निकाल रहे थे।
नहीं, और यहाँ पर तो जो गुरमीत के ऊपर आरोप है, जो आरोप नहीं, जो अपराध साबित हो चुका है, सिद्ध हो चुका है, जिसके वो दोषी हैं, वो लड़की कौन थी?
सिद्ध हुआ है, हाँ। हम्म हम्म।
वो हिंदू लड़की नहीं थी? वो तो हिंदू लड़की थी ना जिसका रेप किया, जिसका रेप, दोनों हिंदू लड़कियां थी, जिनको मारा वो हिंदू थे।
दोनों हिंदू लड़कियाँ थी, दोनों हिंदू लड़कियाँ थी। हम्म
तो यहां पर भाजपा को हिंदू लड़की का प्राइड नहीं याद आता, बाकी सब जगह पे जैसे ही शाहरुख होता है हत्यारे का नाम या मुसलमान होता है, वहां उनको हिंदू लड़की याद आ जाती है। लेकिन गुरमीत वाले मामले में जिस बेहियाई से, बदतमीजी से पूरे के पूरे आयोजन को किया गया, दरअसल
अरे अंकिता भंडारी वाला मामला देख लीजिए ना,
आप देख लीजिए।
जी जी जी
अंकिता भंडारी में जो अत्याचारी था वो भाजपा के नेता का बेटा था, वहां तो गोड्डा के
Exactly।
नहीं, और और देखिए यहां पर नहीं, और यहां पर आप देखिए कि पूरे सिस्टम को, मतलब गुरमीत के साथ तो इन्होंने मुहर लगाई है कि अगर रेपिस्ट हमें वोट दिलाएगा तो हम उसको बचाने के लिए, उसको स्थापित करने के लिए सब कुछ करेंगे, ये
सांसद नहीं पहुंचे, वो बेहोश मिश्रा नहीं पहुंचा वहां पर। हम्म ठीक है, एक संक्षिप्त टिप्पणी
और
मुहर लगी है।
कार्यक्रम को खत्म करने से पहले।
और, और देखिए और देखिए राम राम रहीम जो है उसके मामले में मैं समझता हूं कि एक फॉर्मेलिटी के स्तर पर भी इलेक्शन कमीशन को तत्काल रिएक्ट करना चाहिए था। क्यों? क्योंकि इस टेलीविजन पर जो प्रदर्शन हुआ उसका मेयर का और अन्य नेताओं का भाषण करना उसके सामने और उनके पिता पिता कहना, ये तो इलेक्शन कमीशन का मामला है, क्योंकि हरियाणा में इलेक्शन चल रहे हैं, वहां पंचायत के चुनाव हैं, और इसके बाद भी, और आदमपुर का विधानसभा चुनाव है, बाई इलेक्शन है, फिर भी इलेक्शन कमीशन ने अब तक एक वाक्य नहीं बोला।
हम्म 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 हम्म। मैं मैं आपको बताता हूं, मैं
लेकिन देखिए पंजाब का चुनाव, पंजाब का चुनाव मैं खाली याद दिला दूं दर्शकों को कि पंजाब के चुनाव के समय ये बाहर आए सज्जन इस साल, ये सज्जन तब
या।
ठीक है,
बाहर आए जब जून में जब दोबारा चुनाव था, और तीसरी बार इस बार बाहर आए हैं, तीन महीने के लिए बाहर हैं।
हाँ मैं आपको बता दूं कि चुनाव आयोग कब रिएक्ट करता है। चुनाव आयोग तब रिएक्ट करता है जब National Commission for Child Rights Protection जो है वो Rahul Gandhi की शिकायत करते हैं कि Rahul Gandhi अपनी भारत जोड़ो यात्रा के लिए बच्चों का दुरुपयोग कर रहे हैं, तब चुनाव आयोग रिएक्ट करता है और Congress को पहुंचना पड़ता है चुनाव आयोग के बाद यह कहने के लिए नहीं ऐसा नहीं है। चुनाव आयोग तब रिएक्ट करता है। तो चुनाव आयोग की क्या हकीकत है हम सब जानते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और उर्मिलेश आप दोनों का। तो इंडिया की बात में बस इतना ही। मैं चाहूंगा आप में से ज्यादा से ज्यादा लोग इस कार्यक्रम को शेयर करें और अपनी राय भी दें। abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।